तो दोस्तों, आज है हम भारत के सबसे पहले PM Kusum Yojana के तहत लगाए गए प्लांट पर। यहाँ पे सूरज की रोशनी से बिजली बनाई जाती है और डायरेक्टली सरकार को बेच दी जाती है। इस प्लांट की शुरुआत तो पिछले साल हुई थी। कोई भी भाई चार से पांच लाख रुपए हर महीने से कमा सकता है। आखिर PM Kusum Yojana है क्या और कोई भी इसकी शुरुआत कैसे कर सकता है, तो चलिए जानते हैं प्रवीण जी से।
देखिए, ये प्लांट PM Kusum Yojana component एक के तहत हमने लगाया है। अ, 2021 में इसका काम स्टार्ट किया था और अभी फर्स्ट अप्रैल को पूरा एक साल कंप्लीट हो गया है कमीशनिंग हुए। ये जो प्लांट है ये एक मेगावाट का है, कम से कम ढाई एकड़ जगह में इसमें लगाया है हमने। और इसकी जो सप्लाई है वो यहाँ से तीन किलोमीटर दूर चौकी गोवर्धनपुरा जीएसएस है, वहाँ पे हम दे रहे हैं।
ईएसएस से रमाकांत जी हमारे साथ हैं, जो हमें बताएंगे इस प्लांट की सारी डिटेल के बारे में। सबसे पहले जानते हैं कि टोटल कितनी प्लेट्स और कितने एरिया के अंदर यह फार्म है।
ये तीन एकड़ में प्लांट लगा हुआ है और टोटल सोलर प्लेट तैंतीस सौ अठहत्तर प्लेट लगी हुई है। प्रतिदिन इस वन मेगावाट सोलर प्लेट प्लांट से पचपन सौ यूनिट एवरेज जनरेट हो जाते हैं, जिससे हमें प्रतिदिन इनकम हो जाती है अप्रोक्सीमेटली पंद्रह हज़ार रुपये।
PM Kusum Yojana के तहत जो भी प्लांट लग रहे हैं, सरकार उनसे 25 साल का अनुबंधन करती है। वो प्रति यूनिट तीन रुपये चौदह पैसे के हिसाब से खरीदती है, जिसमें 25 सालों तक कोई भी इसके अंदर इंक्रीज नहीं होगा और जो प्लांट का मालिक है वो यह बिजली किसी और को नहीं बेच सकता।
सो इसकी लाइफ हम पच्चीस साल मान के चलते हैं। ऐसा नहीं है कि पच्चीस साल तक ही प्लांट चलेगा, बट पच्चीस साल बाद में इसका डिग्रेशन कुछ ज़्यादा हो जाता है, तो इतना हमें इनकम नहीं मिल पाती है, इसलिए हम इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। पच्चीस साल बाद में इसको रिप्लेसमेंट, सोलर पैनल्स को रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। वैसे भी हमारा एग्रीमेंट है वो पच्चीस साल का ही है, उसके बाद में अगर एग्रीमेंट होता है तो हम आगे इसको मेंटेनेंस पे ध्यान देंगे। और डिग्रेशन इसका वन ईयर के हिसाब से वन परसेंट आप मान के चलें। शुरुआत के पाँच साल तक इतना नहीं होता है, उसके बाद पर ईयर वन परसेंट डिग्रेशन होता है सर।
अगर हम बात करें इस प्लांट की, तो इस प्लांट पर टोटल जो फोटोवोल्टिक यहाँ पे प्लेट्स हैं वो 3378 है। फोटोवोल्टिक प्लेट मतलब कि ये जो आप सिंगल एक प्लेट देख रहे हैं, मार्केट के अंदर अगर बात करें तो ये साढ़े तीन सौ से साढ़े पाँच सौ वोट तक एक प्लेट का आपको मिल जाएगा। ज़्यादा अगर वोट की है, साढ़े पाँच सौ की अगर आप लेते हैं तो कहने का मतलब है कि आप ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं एक छोटे एरिया के अंदर से। यहाँ पर जितनी भी सोलर प्लेट्स लगाई गई है वो साउथ फेसिंग है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जब भी सूरज की रोशनी इन पर पड़ती है तो यहाँ से डीसी करंट ये बनाते हैं और डीसी करंट फिर यहाँ पे इन्वर्टर की तरफ चला जाता है।
तो यहाँ पर यह जो आप देख रहे हैं यह इन्वर्टर है। इन्वर्टर क्या काम करता है, जो ये डीसी बिजली है, डीसी बिजली को एसी बिजली में कन्वर्ट करता है। डीसी मतलब बैटरी वाली बिजली और एसी जो हमारे टीवी और सारी चीज़ों को चलाती है। इस टोटल प्लांट पर चार यहाँ पे इन्वर्टर लगाए गए हैं और फिर ये सारी बिजली एसी होकर कंट्रोलर के पास चली जाती है।
ये कंट्रोल पैनल है सर, ये जो हमारे प्रोजेक्ट से जो लाइट बन रही है वहाँ पे इन्वर्टर लगे हुए हैं, वो इन्वर्टर डीसी को एसी में कन्वर्ट करके यहाँ पे सेंड कर रहे हैं, जिस चारों इन्वर्टर्स की लाइट को एक जगह कलेक्ट की जाती है। कंट्रोल पैनल का आउटपुट ट्रांसफार्मर के इनपुट में आ रहा है। ये कंट्रोल पैनल 800 वोल्ट आउटपुट देता है। उस 800 वोल्ट को ट्रांसफार्मर की सहायता से 11 केवी स्टेप अप करके बीच में हमने एक ब्रेकर लगा रखा है, एच टी ब्रेकर बोलते हैं जिसको, वी सी बी। इसके माध्यम से कोई भी हमारे ट्रांसमिशन लाइन में फॉल्ट आता है तो वो इसको शट डाउन करने का काम करता है और फिर इसके बाद ये लाइन के द्वारा हम पावर हाउस में सप्लाई प्रोवाइड करते हैं। ये तीन किलोमीटर की ट्रांसमिशन लाइन है, हमारे यहाँ से पावर हाउस तीन किलोमीटर दूर स्थित है।
यह जो PM Kusum Yojana के तहत प्लांट लगाया गया है, इसके अंदर लागत कितनी आती है, कितना हम मिनिमम इसको प्लांट को लगाना पड़ता है, कितना ज़्यादा से ज़्यादा लगा सकते हैं और जो मेन यहाँ पे खर्चा आता है वो कौन सी चीज़ पर आता है।
इस प्लांट की टोटल लागत तीन करोड़ सत्तर लाख रुपए हुई है। इसका टोटल लागत का सत्तर परसेंट अमाउंट बैंक लोन करता है और उस लोन के ऊपर नौ परसेंट बैंक इंटरेस्ट लगता है, जिस नौ परसेंट इंटरेस्ट पे छः परसेंट गवर्नमेंट सब्सिडी देती है। तीस परसेंट अमाउंट कंज्यूमर को या फार्मर्स को खुद को लगाना होता है अपनी तरफ से। ये प्रोजेक्ट PM Kusum Yojana के अंतर्गत कंपोनेंट ए में लगा हुआ है, जिसमें कम से कम 0.5 मेगावाट से 2 मेगावाट तक के प्रोजेक्ट लगा सकते हैं। 5 मेगावाट प्रोजेक्ट के लिए डेढ़ एकड़ की ज़मीन की रिक्वायरमेंट होती है। एवरेजली बात करें तो वन ईयर इस प्रोजेक्ट की जो इनकम है 45 से 50 लाख रुपए इनकम हो जाती है और टोटल इसकी जो लागत है वो वसूली की बात करते हैं तो करीब आठ से नौ वर्ष लग जाते हैं।
फार्म तो हमने लगा लिया, फार्म के अंदर कैपिटल इन्वेस्टमेंट कितनी होती है वो भी जान लिया, लेकिन जो रनिंग कॉस्ट होती है और मेंटेनेंस क्या होता है ये भी चीज़ें हमें जानना ज़रूरी है।
इसका मेंटेनेंस में बात करते हैं तो सर इसमें दो बंदे रखने होते हैं। मेनली मेंटेनेंस ऐसा कुछ नहीं होता है, जनरली इसका क्लीनिंग क्लीनिंग होता है। जो सोलर पैनल्स होता है इसकी जितनी शाइनिंग और अच्छी डस्ट वगैरह नहीं होगी तो बढ़िया जनरेशन देता है। उसके लिए वॉशिंग के लिए एक बंदे की रिक्वायरमेंट होती है। हमने इस पर प्रेशर वाशर मशीन लगा रखी है, वो उससे वॉश कर देता है। और नाइट के लिए एक बंदा यहाँ पे एज ए गार्ड रूप में रहता है सर। सर जनरेशन की बात करते हैं तो मौसम के अकॉर्डिंग चेंजेज आता है।
गर्मी जो समर वेकेशन है इसमें कुछ ज़्यादा जनरेशन आता है, विंटर में करें तो टाइम पीरियड छोटा होता है तो जनरेशन कम होती है। लगभग एक हज़ार यूनिट्स का डिफरेंस आ जाता है सर। चार हज़ार से साढ़े चार हज़ार यूनिट सर्दियों में जनरेट होता है, वो मोस्टली दो से तीन महीने का होता है, बाकी एवरेजली पाँच से छः हज़ार के बीच में जनरेशन आ जाती है। इस प्रोजेक्ट की बात करें तो ये राजस्थान में लगा हुआ है। राजस्थान में कहते ही हैं लोग और है ही क्या, यहाँ तो सन के अलावा कुछ है ही नहीं सर। तो सन राजस्थान में तो मैं ये कहता हूँ कि इस ये मान के चलो कि बहुत ही सोने पे सुहागा वाली चीज़ है सर। वैसे तो सभी जगह लगा सकते हैं, जहाँ थोड़े फोग वाले एरियाज होते हैं वहाँ पे थोड़ा जनरेशन कम होता है।
PM Kusum Yojana के बारे में आपने बहुत कुछ सुन लिया है। आप भी चाहते होंगे कि आप इस प्लांट को लगाएं और कैसे इस प्लांट को लगा सकते हैं, सबसे पहला संपर्क सूत्र क्या होगा, ये सारी चीजें हमें बताएंगे रमाकांत जी।
PM Kusum component A के अंतर्गत जो प्रोजेक्ट है ई मित्र पे जाकर के अपन ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और इसका कंप्लीट वर्किंग जो होता है स्टेट वाइज अपने जो आर आर ई सी एल हमारे राजस्थान में होता है, Rajasthan renewable energy corporation limited Jaipur में है, उसमें इसका पूरा रिकॉर्ड है। इलेक्ट्रिकल एंड सोलर सॉल्यूशंस हमारी कंपनी है, ये राजस्थान जयपुर डिस्ट्रिक्ट कोटपुतली तहसील में स्थित है। हम all over India projects EPC करते हैं। आप किसी भी किसान भाई को लगवाना हो तो हमारे संपर्क सूत्र nine six zero two eight double zero two eight two पर संपर्क कर सकते हैं। कंप्लीट वर्किंग हम करके देते हैं, जिसमें आपका पीपीए एग्रीमेंट से लेकर के कमीशनिंग तक डिपार्टमेंट के जितने भी वर्किंग हैं, आईएनसी जो प्लांट इंस्टॉल करना है, मटेरियल प्रोक्योरमेंट है, उन सब में हमारी पूरी हेल्प की जाएगी सर।
तो दोस्तों आज हमने आपको बताया PM Kusum Yojana के तहत लगाए गए प्लांट के बारे में। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो आप रमाकांत जी से कांटेक्ट कर सकते हैं। ये वाली वीडियो हम यहाँ पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।